कौन सी गोदी मीडिया थी 70 साल से?
70 साल से नहीं थी। अरे जब से मोदी जी आए तब से गोदी थी, जब से मोदी जी आए तब से गोदी जी आए हैं, जब से
किसकी गोदी में बैठा हुआ मीडिया था 70 साल से? आपकी गोदी में जो मीडिया नहीं बैठता था वो गोदी मीडिया।
मैं बोल लूं अगर आप इजाजत दें, हर लाइन पे टोकेंगी तो शायद तू तू मैं मैं करेंगे हम दोनों। आप चाहती हैं तू तू मैं मैं हो?
जब इलेक्शंस हो रहे होते हैं तो क्यों नहीं सफर करता है? अब आकर के आपने कोरोना पे एक ये बहस बिठा दी कि इसमें कुछ मुसलमान ये कह रहे हैं, कुछ ये कह रहे हैं, और एक आपने भगवाधारी महिला को दिखा दिया।
सुमैया जी।
मीडिया हम इसलिए टिप्पणी करते हैं क्योंकि वह सरकार से कम ही सवाल करता है और विपक्ष से तीखे सवाल करता ही रहता है, चाहे मुद्दा कुछ भी हो। और ऐसा करते करते मीडिया एंकर को काफी सुनना भी पड़ता है। किसान आंदोलन के मुद्दे पर न्यूज़ 18 की एक डिबेट में अमीश ने कांग्रेसी नेता से तीखे सवाल करने शुरू किए। जब वह जवाब देने लगे तो अमीश ने बीच में टोकना शुरू कर दिया, जिस वजह से कांग्रेसी नेता ने गोदी मीडिया शब्द का इस्तेमाल किया, जिस पर अमीश भड़क उठे।
लेकिन देखिए, अराजकता फैलाने के लिए दो ही लोग काफी होते हैं, उसके लिए कोई मोहल्ला तो चाहिए नहीं होता।
दे रहा है और पूरी सरकार लगी है समझाने में। कोई अराजकता नहीं फैला रहा है, कोई अराजकता नहीं फैला रहा। अराजकता आप लोग फैला रहे हैं टीवी पे, मोदी जी के लोग और गोदी जी लोग,
एक मिनट अमीश जी।
देखिए,
ये दो लोग अराजकता फैला रहे हैं।
अब मैं देखिए बार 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 ये जो गोदी मीडिया की बात होती है तो मैं एक लाइन में आपको बोल देता हूं।
जितना शांति तरीके से, जितना शांति तरीके से, जितने प्यार से, जितने शांति तरीके से प्यार से किसान बैठ करके अपनी मांग मान रहे हैं।
आप लोगों की आदत हो गई है कि आप लोगों के पास सवाल का जवाब नहीं होता तो गोदी मीडिया, गोदी मीडिया।
अरे सुनिए सुनिए, जवाब वो आप 70 साल से नहीं थी।
कौन सी गोदी मीडिया? 70 साल से कौन सी गोदी मीडिया थी? कौन सी गोदी मीडिया थी 70 साल से?
अरे जब से मोदी जी आए तब से गोदी थी, जब से मोदी जी आए तब से गोदी जी आए हैं, जब से एकदम मोदी जी के बाद गोदी जी मीडिया।
किसकी गोदी में बैठा हुआ मीडिया था 70 साल से? आपकी गोदी में जो मीडिया नहीं बैठता था वो गोदी मीडिया। अरे इसलिए अखिलेश जी, ये मीडिया पर अपना आकलन करना बंद करिए।
आप अपने आप को गोदी मीडिया मानते हैं क्या? आप अपने आप को गोदी मीडिया मानते हैं क्या?
आपके पास सवाल का जवाब नहीं होता तो आप मत दीजिए।
लगता है आप अपने आप को गोदी मीडिया मानते हैं।
आपको बीजेपी से चिढ़ है, बीजेपी पे चिढ़ निकालिए, लेकिन मीडिया को मैं आए दिन देखता हूं Twitter पे लोग बोलते रहते हैं गोदी मीडिया, गोदी मीडिया।
लगता
पिछले 70 साल से कौन सा गोदी मीडिया था?
है आप अपने आप को गोदी मीडिया, लगता है आप अपने आप को गोदी मीडिया।
चक्कर यह है कि नैरेटिव एक बिल्ड होता था।
इसके अलावा किसानों के मुद्दे पर एबीपी न्यूज पर हुई डिबेट में बीजेपी नेता एंकर पर भड़कते दिखाई दिए। रूबिका ने बीजेपी नेता से कुछ सवाल किए, जब वह जवाब देने लगे तब बीच में उन्हें टोक दिया, जिस पर गौरव भाटिया ने एंकर को डांट लगा दी।
19 के कांग्रेस का मैनिफेस्टो आपने पढ़ दिया है, लेकिन इनमें वो इच्छा शक्ति नहीं थी, वो मंशा ही नहीं थी।
अरे गौरव भाटिया नहीं, ठीक है, इनमें इच्छा शक्ति नहीं थी गौरव भाटिया।
अब हमने करके दिखाया तो इनको दर्द हो रहा भाई, आप में इच्छा शक्ति है तो आप उनकी बात मान लो ना।
प्रियंका गांधी कह रही है आप लोग डिसाइड कर लीजिए ना, या तो कह लीजिए कि विपक्ष में दम ही नहीं है, या फिर मान लीजिए कि विपक्ष में इतना दम है कि वो किसानों को बरगलाने के लिए पूरी ताकत लगा रही है। दोनों में से एक ही चुनना होगा ना, या तो विपक्ष में दम नहीं है या विपक्ष में दम है।
ठीक है रूबिका जी, मैं चुनता हूं कि विपक्ष में दम नहीं है और मैं बताता हूं क्यों।
तो फिर कैसे बरगला सकती है वो किसानों को?
प्रियंका वाड्रा गांधी अब किसानों के बारे में, मैं बात कर लूं पूरी, अगर हर लाइन पे तो रूबिका जी सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं बोल लूं अगर आप इजाजत दें, हर लाइन पे टोकेंगी तो शायद तू तू मैं मैं करेंगे हम दोनों।
फिर तो उसमें इतनी ताकत होनी नहीं चाहिए ना कि वो किसानों को बरगला दे।
आप चाहती हैं तू तू मैं मैं हो? मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे रहा हूं, प्लीज।
नहीं, पर आप अगर ये कहेंगे कि नहीं तो मैं आप मेरा तो हक है ना सवाल पूछना, मैं पूछूंगी आपसे।
मैं प्रश्न का उत्तर दे रहा हूं आपके, अगर आप पूरी बात सुने, और मैं 30 सेकंड और 45 सेकंड में अपनी बात पूरी कर लूंगा, समय नष्ट नहीं करूंगा।
मैं एक छोटा सा ब्रेक ले रही हूँ सर, उसके बाद।
आज तक पर कोरोना वैक्सीन के मुद्दे पर एक डिबेट हुई। इस डिबेट का मुद्दा मुस्लिम समुदाय का कोरोना वैक्सीन पर किसी कारण की वजह से एतराज जाहिर करना था। इस डिबेट में एंकर रोहित सरदाना ने सामाजिक कार्यकर्ता से इस पर तीखा सवाल किया, तब इसका उन्होंने करारा जवाब भी दिया।
सुमैया राणा बोलिए, जिस चीज का पता नहीं है अभी, जो चीज बाजार में अभी आई नहीं है, जिसके लिए मौलाना साहब खुद कह रहे हैं कि अभी इसका कुछ पता नहीं है, उसके लिए पहले से यह तय करके बैठ जाना जायज है क्या कि नहीं इसमें ऐसा होगा तो हम ऐसा नहीं होने देंगे? क्या यह उचित है? और क्या कोरोना को सिरे से खारिज कर देना चाहिए कि साहब कुछ नहीं है, जब लाखों लोग रैली में जा रहे हैं, कोई नहीं मर रहा, किसी को नहीं हो रहा, तो फिर ठीक है, फिर क्या जरूरत है वैक्सीन की?
अब मैं एक बात ये कहना चाहती हूँ कि मौलाना साहब का शायद कहने का मकसद ये था जो मैं अब कहने जा रही हूँ कि कोरोना हमेशा जब निकलता है तो मुसलमानों को क्यों टारगेट करता है? कोरोना अगर है, बहुत ज्यादा है, तो इन सब भीड़ में जो जब रैलियां हो रही होती हैं, जब इलेक्शंस हो रहे होते हैं, तो क्यों नहीं सफर करता है? अब आकर के आपने कोरोना पे एक ये बहस बिठा दी कि इसमें कुछ मुसलमान ये कह रहे हैं, कुछ ये कह रहे हैं, और एक आपने भगवाधारी महिला को दिखा दिया कि वो क्या बता रही है कि मोदी जी ने बहुत बड़ा तीर मार दिया।
सुमैया जी, एक आदमी ने चिट्ठी लिखी जो कि रजा फाउंडेशन कहलाता है एक संगठन, उसने चिट्ठी लिखी है।
देखिए, मैं बात ये कह रही हूँ कि अगर इस्लाम में
इंडोनेशिया में ऑलरेडी इस पे बहस चल रही है कि वैक्सीन हलाल होगी या नहीं होगी।
जी।
अब आने वाले समय में ये देखना होगा कि मीडिया सरकार के नेताओं से सवाल करेगा भी कि नहीं। Bureau report, Punjab today TV.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.